नमस्ते आप सभी को कैसे हैं? आप सब welcome back to the channel The Greener Grass by गुन जिन्तियागी मुझे मेरी वीडियो के ideas कहां से आते हैं? आप लोग जो comments करते हो या जो आप message करके मुझसे पूछते हो मुझे ideas वहां से आते हैं आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ कुछ ऐसे बहुत ancient symbols जिने यूज किया जाता रहा है in order to manifest आप जो चाहते हो उसके लिए कौन सा symbol किस purpose को यूज कर सकते हो वो तुम मैं बीच में बताऊंगी ही लेकिन जो चारो symbol है अगर उनको चारो को एक साथ यूज करोगे तो आपकी life में बहुत abundance, prosperity, money, सब कुछ attract करोगे तो चलिए शुरुआत करते हैं मैं बात किसके बारे में कर रही हूं मैं यहां बात कर रही हूं runes के बारे में runes के बारे में पहले भी मैंने video बनाई है लेकिन मैंने सोचा दुबारा से फिर उस चीज को दोराया जाए क्यूंकि यह जो symbols होते हैं बहुत effectively काम करते हैं और बहुत ancient है सबसे पहले मैं आपको यह जो picture देख रहे हो न यह है हमारे rook runes stone की यह runes stone जो है वो available है मतब लगा हुआ है Sweden में Sweden में यह लगा है तो आप देख सकते हो न कि इसमें सारे जितने हमारे runes है न वो बने हुए हैं तो आप समझ पा रहे हो इनकी importance क्या होती है अब थोड़ा सा runes के बार में बता देती हूँ यह runes जो है न एक integral part है हमारी Norse mythology का अब यह जो हमारे runes होते है न यह होते तो है alphabetical symbols लेकिन ऐसा माना जाता है कि इन runes के अंदर magical powers होती हैं जिससे वो harness कर लेते हैं energies of wealth, health, abundance, prosperity जिसका वो rune है उसको लेकर वो चीज़ वो harness कर लेते हैं वो energy सबसे पहला जो rune थे न वो northern Europe में कहीं पाए गए थे और क्या होता है था न पुराने time में लोग क्या करते थे कि इन runes symbols को carve कर लेते थे अपने altars में जहां वो पूजा करते हैं वहाँ पर जिससे कि जो rune का symbol उन्होंने बनाया है उससे related ही वो energy अपनी तरफ attract कर ले ऐसे ही बहुत से European countries में लोग जब वो लडाई पे जाते थे तो swords पे वो अपना protection वाला rune अपनी body पे ऐसे use करते थे तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के runes की जो सबसे इस video में मैं बात करूंगी हमारे उन runes की जो हमारी life में लाते है wealth, abundance, prosperity आप में से बहुत लोगों ने न मुझे पूछा हुआ है कि कोई ऐसा symbol है क्या जब हम stocks का काम कर रहे हैं हम gambling कर रहे हैं हम business पे कर रहे हैं तो हम उसे draw करके अपने पास रख सकते हैं तो यहां आपको answer मिल जाएगा सबसे पहला rune है हमारा फेहू इसको ना cattle के नाम से भी जाना जाता है आप symbol देखी पा रहे होगे इस फेहू symbol को ना हम rune of wealth and prosperity भी बोलते हैं यह हमारे runic alphabet का first symbol है यह यह भी signify करता है कि आपकी जो income है वो increase होती चली जाए on the basis of skill set you have या जो आप business कर रहे हो उसके through तो यह symbol मैं फिर से करूंगी कौन-कौन use करो जो आप stocks exchange भी यह सब काम करते हो वो use करो lottery के लिए भी आप इसे use कर सकते हैं और business man इस symbol को use कर सकते हैं ठीक है now move on करते हैं हमारे next symbol की तरफ यह जो symbol है इसको हम बोलते हैं वुन्सु यानि rune of joy यह आपको prosperity देता है inner prosperity मतलब कि यह आपको prosperity देगा by harmony, by gratitude, by being thankful यह आपको help करता है कि आप focus उस चीज़ पर करो जो आपके पास है उस पर नहीं जिसमें आप lack कर रहे हो और यह सब बात तो आप समझ ही गए होगे कि जो हम सोचते हैं वही हम attract करते हैं तो जब आप उस abundance वाले mindset में उस खुशी वाले mindset में रहोगे तो वही चीज़ तो अपनी तरफ attract करोगे ना lacking में नहीं रहोगे abundance में रहोगे तो abundance ही attract करोगे अब move on करते हैं third symbol की तरफ इस rune को कहते हैं जेरा या जीरा भी होलते हैं ये है हमारा rune of harvest actually जेरा का जो meaning है न वो है year ये connection है seasons के साथ मतलब कि ये work करता है associated with the cycle of nature अब ये जो हमारा जेरा है न ये actually हमारी prosperity mindset देता है long view approach वाली ये आपको quick results नहीं देगा लेकिन आपको ऐसे results देगा जो divine timing के साथ match होंगे और एक reward के form में मिलेंगे मतलब जो सोचा है उससे कई गुना ज़ादा देगा ये आपको न सूजबूज के साथ perfect timing की भी समझ देता है तो ये जो हमारा symbol है न जेरा ये ऐसे काम करता है आप move on करते हैं हमारे fourth symbol की तरफ अब ये जो हमारा fourth rune है इसे बोलते हैं dagas dagas का meaning होता है day इसे कहते है rune of radiant breakthrough के नाम से जाना जाता है ये जो हमारा rune है न ये कहता है कि सिर्फ long planning से नहीं आपको instant भी पैसा आ जाता है ये आपको पैसा लाएगा कहां से unexpected windfall of money से मतलब कि lottery जीत जाओ या कहीं से आपको gift check मिल जाए तो ये ऐसे काम करता है ऐसे आपको money देता है ये ये नहीं बोलता है कि हमेशा long planning करो ये कहता है कि कभी कभी न divine energies आपके बहुत benevolent हो जाती है आपके लिए बहुत प्यार आजाता है, kind हो जाती है आपके उपर तब आपको ऐसे ही unexpected money आजाता है तो अब ये जो मैंने आपको चारो runes बताएं ना मैंने शुरू में ही बोला कि ये हमारे runes है prosperity abundance के basically ये क्या करेंगे आपके mind को एक mindset बना देते हैं जो होता है abundance वाला mindset और जैसा mindset होगा वैसी ही चीज़े attract करोगे तो इन चारो symbols को भी आप draw करके अपने wallet में रख सकते हो pocket में carry कर सकते हो या इनको बना के paper में बना कर फिर एक ना 20 जैसे होते हैं markets में available हैं उनमें भी लगा सकते हो रख सकते हो या अपनी body पे draw करकर भी use कर सकते हो कौन से color से करना है money से related है तो green color से draw कर लेना ठीक है तो आप इन सब को ऐसे use कर सकते हो और हाँ runes हमारे spells वगेरा में काम आते हैं हम लोग wooden runes use करते हैं अपने spells में जब हम किसी और के लिए spell cast करते हैं एक different चीज होती है इनको आप ऐसे use कर सकते हो wooden runes available हैं मेरे पास भी हैं market में भी available हैं आप वहाँ से ले सकते हो और अपने साथ या आप नहीं लेना चाहते हैं तो paper पे draw करके रख लो ठीक है तो ये हो गए हमारे symbols जिने आप use करो अपनी इन सब बातों में यूज करो business के लिए यूज करो अपना money का कोई related issue है उसके लिए use कर लो तो ये सब आपके काम आएंगे और जैसा इनका meaning समझा है वैसे इनको use करना ठीक है तो आज के लिए इतना ही thank you so much for watching please do like, share and subscribe and telegram वाला जो channel है ना उसको भी link पे click करके उसको join कर देना thank you so much and जैस याराम